नमस्कार, HIMACHAL PRADESH CURRENT AFFAIRS booster में आप सभी का स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो कुछ एक दिनों से करंट अफेयर के क्वेश्चन बने हैं हिमाचल के न्यूज़पेपर से, उन सभी को हम डिस्कस करेंगे। वीडियो के लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। इस वीडियो का पीडीएफ फाइल और अदर वीडियो का पीडीएफ फाइल आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो है total capacity of Karcham Wangtoo project is. ये जो करछम वांगतू परियोजना है इसकी कुल क्षमता कितनी है? देखो हाल फिलहाल में जो है वो करछम वांगतू प्रोजेक्ट जो है यहाँ पर हंगामा हुआ, तो यहाँ के जो एम्प्लॉय वगैरह थे, लोग थे यहाँ पर, इन्होंने जो था हाईवे को जाम कर दिया, इसलिए ये न्यूज़ में आया था। तो ये जो करछम वांगतू परियोजना है ये कितने मेगावाट की है? एक हज़ार मेगावाट की है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। एक हज़ार मेगावाट की ये करछम वांगतू परियोजना है। अब इस परियोजना के बारे में और अन्य कुछ परियोजनाएं हैं जिनके बारे में आपको थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए। पहले ये जो करछम वांगतू परियोजना है ये किन्नौर में स्थित है और सतलुज नदी के ऊपर बनी हुई है। करछम वांगतू परियोजना जो है ये जेपी इंडस्ट्री द्वारा बनाई गई है और निजी क्षेत्र की ये सबसे बड़ी परियोजना है। ये आप याद रखिएगा कि निजी क्षेत्र की ये सबसे बड़ी परियोजना है करछम वांगतू परियोजना। ये हमारे पास कुछ परियोजनाएं दी गई हैं, इनको एक बार रिवाइज कर लेते हैं। त्रिवेणी महादेव परियोजना मंडी में स्थित है, अठहत्तर मेगावाट की है। जिप्सा डैम परियोजना लाहौल स्पीति में है, ये तीन सौ मेगावाट की परियोजना है। बाराखंबा परियोजना जो है ये पैंतालीस मेगावाट की है और डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में स्थित है। लुजाई प्रोजेक्ट जो है वो चंबा में स्थित है और ये भी पैंतालीस मेगावाट का है। कशांग स्टेज फोर परियोजना जो है वो किन्नौर में स्थित है और ये परियोजना जो है अड़तालीस मेगावाट की है। चिड़गांव मझगांव परियोजना जो है ये साठ मेगावाट की है और डिस्ट्रिक्ट शिमला में स्थित है। तो ये कुछ परियोजनाएं हैं, इनके बारे में तो आपको याद रखिए ही। साथ ही जो है ये भी कुछ प्रोजेक्ट हैं जो ECONOMIC SURVEY में दिए गए थे। देखो तीन ऐसे प्रोजेक्ट हैं, जियोरी हो गया ये नाइन पॉइंट सिक्सटी मेगावाट का है, शिमला में है ये। रौरा प्रोजेक्ट हो गया बारह मेगावाट का है, किन्नौर में है। और राला हो गया ये किन्नौर में है, तेरह मेगावाट का है। और दो परियोजना है, सलूम ये नौ मेगावाट की है और कुमारसी दो परियोजना ये पंद्रह मेगावाट की है, ये चंबा में स्थित है। इनका एक्सपेक्टेशन था कि ये मार्च दो हज़ार बीस तक पूरी हो जाएंगी। तो ये आप बेसिक सा प्रोजेक्ट के बारे में याद रखिएगा, क्योंकि न्यूज़ में भी था करछम वांगतू परियोजना और जो रिलेटेड क्वेश्चंस हमने पहले भी रिवाइज किए हैं उनको भी रिवाइज कर लिया। Next question, recently due to fire Parvati two project is in news, its capacity is. तो हाल ही में आग लगने से चर्चा में रही पार्वती दो परियोजना की क्षमता कितनी है? तो ये पार्वती चरण दो परियोजना जो है इसकी जो क्षमता है वो है आठ सौ मेगावाट। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। पार्वती की जो परियोजना है इसके बारे में आपको पता होगा ये कहाँ पर है, कुल्लू की सैंज घाटी में पार्वती जल विद्युत परियोजना जो है वो स्थित है। तो कहाँ पर? कुल्लू की सैंज घाटी में। अब ये सैंज घाटी आपको पता चल गया कि कुल्लू में स्थित है। पार्वती परियोजना कौन सी नदी के ऊपर बनी हुई है? तो ऑब्वियसली ये पार्वती नदी के ऊपर ही बनी बनी होगी।
और पार्वती जो है वो ब्यास की सहायक नदी है। तो ये तो पार्वती दो परियोजना है, एक पार्वती परियोजना भी है। तो पार्वती परियोजना जो है वो 2051, 2051 मेगावाट की ये परियोजना है जो पार्वती परियोजना है। तो HIMACHAL PRADESH की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना है पार्वती परियोजना। कुल्लू जिले में ये स्थित है, एनएचपीसी द्वारा इसको बनाया गया था और इसमें जो है वो पांच राज्य HIMACHAL PRADESH, राजस्थान, दिल्ली, गुजरात और हरियाणा, हरियाणा का सहयोग यहाँ पर है। और HIMACHAL PRADESH का शेयर अगर आप इसमें देखेंगे पार्वती परियोजना में तो 15% शेयर जो है HIMACHAL PRADESH का इसमें है। तो ये आप याद रखिएगा पार्वती परियोजना के बारे में। अच्छा, पार्वती परियोजना हो गया और पार्वती दो परियोजना हो गया, तो इन दोनों के बारे में आप सेपरेटली याद रखिएगा कितने कितने मेगावाट की हैं और क्या क्या जो भी इनके बारे में मैंने आपको बताया वो सब याद रखिए। Next question, total strength of Himachal cabinet is, तो HIMACHAL PRADESH कैबिनेट की कैबिनेट में कितने मंत्री हैं या फिर HIMACHAL PRADESH कैबिनेट की कितनी स्ट्रेंथ है। प्रेजेंटली अगर हम बात करें तो प्रेजेंट टाइम में जो HIMACHAL PRADESH मंत्रिमंडल है उसमें 12 मंत्री हैं चीफ मिनिस्टर इंक्लूड करके। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है, 12 मंत्री इंक्लूडिंग चीफ मिनिस्टर। अब देखो यहाँ पर आप एक बार नज़र डाल लीजिए, जयराम ठाकुर तो खुद चीफ मिनिस्टर भी हैं, इनके पास वित्त मंत्रालय है, सामान्य प्रशासन है, गृह योजना है, तो ये सभी विभाग हैं। और उसके बाद महेंद्र सिंह आते हैं तो इनके पास जल शक्ति है, राजस्व बागवानी है, सुरेश भारद्वाज के पास शहरी विकास है, टीसीपी है, विधि और संसदीय कार्य मंत्री है, राजीव सहगल के पास स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय, आयुर्वेदिक विभाग इनके पास है, गोविंद ठाकुर के पास शिक्षा विभाग है, भाषा और एवं संस्कृति विभाग है, सरवीण चौधरी के पास सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय है, विक्रम ठाकुर के पास परिवहन विभाग, उद्योग, श्रम एवं रोजगार मंत्रालय है, वीरेंद्र कंवर ग्रामीण विकास, पंचायत पंचायती राज, कृषि, पशुपालन, मत्स्य विभाग वीरेंद्र कंवर के पास है। रामलाल मारकंडे के पास जो है इनके पास तकनीकी शिक्षा, सूचना प्रौद्योगिकी एवं जनजातीय कल्याण है। राकेश पठानिया के पास वन, युवा सेवाएं एवं खेल विभाग है। सुखराम चौधरी के पास ऊर्जा विभाग है, बहुउद्देशीय विभाग है और परियोजनाएं हैं। और राजेंद्र गर्ग के पास खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति, प्रिंटिंग एवं स्टेशनरी जो है ये इनके पास है, राजेंद्र गर्ग के पास। अभी देखो तीन नए मंत्री बनाए गए हैं। ये तीन नए मंत्री कौन कौन से हैं? राकेश पठानिया, सुखराम चौधरी और राजेंद्र गर्ग। इन तीनों के नाम आप याद रखिएगा। अब देखो ये कहाँ कहाँ से कौन कौन से कॉन्स्टिट्यूंसी से बिलोंग करते हैं। तो ये जो सुखराम चौधरी हैं ये पांवटा साहिब सिरमौर से बिलोंग करते हैं और उसके बाद जो राकेश पठानिया हैं ये नूरपुर कांगड़ा से बिलोंग करते हैं और राजेंद्र गर्ग जो हैं वो घुमारवीं बिलासपुर से बिलोंग करते हैं। उनकी कॉन्स्टिट्यूंसीज आप याद रखिएगा। जो न्यूली न्यूली इलेक्टेड एमएलए या फिर मंत्री हैं हमारे कैबिनेट मिनिस्टर, तो ये आप याद रखिएगा कितने 12 मिनिस्टर इंक्लूडिंग चीफ मिनिस्टर जो हैं हिमाचल कैबिनेट में शामिल हैं इस टाइम।
तो ये सब इंपॉर्टेंट जानकारी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Total strength of women in Himachal cabinet is, तो HIMACHAL PRADESH मंत्रिमंडल में महिला मंत्रियों की संख्या कितनी है? अगर आप बात करेंगे HIMACHAL PRADESH कैबिनेट की, HIMACHAL PRADESH मंत्रिमंडल की, तो यहाँ पर जो महिला मंत्री हैं वो हैं एक। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर सर, सरवीण चौधरी, इनके पास सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय है। तो सरवीण चौधरी एकमात्र महिला मंत्री हैं हिमाचल कैबिनेट में। अब देखो, आपको यहाँ से एक और चीज़ इन, इन जिसको मैं कहूँगा इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए। ये इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है रिगार्डिंग कि HIMACHAL PRADESH के में जो है वो कितनी वुमेन एमएलए हैं, तो कितनी महिला MLA member of legislative assembly किस टाइम इतनी कितनी है HIMACHAL PRADESH की, HIMACHAL PRADESH में, तो ये पता होना चाहिए कितनी है, पाँच। पाँच हैं। ये कौन कौन सी हैं और कहाँ कहाँ से बिलोंग करती हैं। पहली श्रीमती आशा कुमारी, श्रीमती रीता देवी, श्रीमती सरवीण चौधरी, श्रीमती कमलेश कुमारी, श्रीमती रीना कश्यप। तो ये हैं पांच एमएलए। श्रीमती आशा कुमारी डलहौजी कॉन्स्टिट्यूंसी से बिलोंग करती हैं, श्रीमती रीता देवी इंदौरा कॉन्स्टिट्यूंसी से बिलोंग करती हैं, श्रीमती सरवीण चौधरी शाहपुर कॉन्स्टिट्यूंसी से बिलोंग करती हैं और श्रीमती कमलेश कुमारी भोरंज कॉन्स्टिट्यूंसी से बिलोंग करती हैं और श्रीमती रीना कश्यप जो है वो पच्छाद कॉन्स्टिट्यूंसी से बिलोंग करती हैं। तो ये आपको यहाँ से पता चला महिला जो हमारी एमएलए हैं उनके बारे में, महिला मंत्रियों के बारे में, ये सब आप यहाँ से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारतीय खाद्य खाद्य सुरक्षा मानक एवं प्राधिकरण द्वारा किस मंदिर के भोग को स्वच्छ एवं सुरक्षित प्रमाणित किया गया है? देखो, अभी हाल ही में भारतीय खाद्य एवं सुरक्षा मानक एवं प्राधिकरण द्वारा जो है HIMACHAL PRADESH के शूलिनी मंदिर को, ऑप्शन ए जो है सही आंसर है, शूलिनी मंदिर को जो है स्वच्छ एवं सुरक्षित प्रमाणित किया गया है। यहाँ का जो भोग होता है, यहाँ का जो भोग है उसके लिए ये प्रमाण इसको दिया गया है। अब HIMACHAL PRADESH के ऐसे दो मंदिर हो गए, एक तो हो गया शिव मंदिर जो कि जतोली में स्थित है, ये सोलन में पड़ता है, और दूसरा हो गया शूलिनी माता का मंदिर, ये भी सोलन में पड़ता है। इन दो मंदिरों को जो है वो प्रमाणित किया गया है, याद रखिए। और F S S I, F S S I के द्वारा भी जो है एक मंदिर को यहाँ पर प्रमाणित किया गया है। ये एफ एस एस आई के द्वारा कौन से मंदिर को प्रमाणित किया गया है? तो ये मंदिर है जाखू मंदिर जो कि शिमला में स्थित है। अब ये तीन मंदिरों के नाम आपको याद रखने हैं, कौन कौन से ये मंदिर हैं, इनको प्रमाणित किया गया है, इनके भोग को जो है वो स्वच्छ एवं सुरक्षित प्रमाणित किया गया है। तो ये कुछ सर्टिफाइड मंदिर हैं। इससे पहले भी आपको पता है चिंतपूर्णी मंदिर, चिंतपूर्णी मंदिर डिस्ट्रिक्ट ऊना में पड़ता है। चिंतपूर्णी मंदिर न्यूज़ में क्यों था? न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि चिंतपूर्णी मंदिर के प्रशासन ने जो है वो ऑनलाइन प्रसाद की सुविधा जो है वो शुरू की।
इसलिए जो है वो चिंतपूर्णी मंदिर न्यूज़ में था। तो ये आप मंदिरों के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन है in which of the following district of Himachal Pradesh biggest honey processing plant will be set up. तो HIMACHAL PRADESH के किस जिले में सबसे बड़ा हनी प्रोसेसिंग प्लांट लगाया जाएगा? अभी बात की जा रही है कि HIMACHAL PRADESH के एक ज़िले में जो है वो हनी प्रोसेसिंग प्लांट लगाया जाएगा। तो ये कहाँ पर लगाया जाएगा? ये डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में लगाया जाएगा। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। अब ये डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में लगाया जाएगा हनी प्लांट, शहद का जो प्लांट होता है। वैसे कुछ और प्लांट भी हिमाचल में है, परंतु ये प्लांट जो है डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा के रानीताल में बनेगा और रानीताल का ये जो प्लांट होगा ये सबसे बड़ा प्लांट होगा। ये इसके बारे में एक इम्पॉर्टेंट जानकारी है। अब देखो, शहद आपको पता है मधुमक्खियों से आता है, तो एक बी फार्म, मधुमक्खियों का फार्म बी फार्म जो है वो डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा के नगरोटा में है। डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा के नगरोटा में ये जो बी फार्म है इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना 1936 में हुई थी। 1936 में इसकी स्थापना हुई थी और कुछ दिन पहले ही हमने एक क्वेश्चन डिस्कस किया था कि भारत में कांगड़ा जो है वो सबसे पहले नंबर पर आ गया है मधुमक्खी पालन की बात की जाए। ये उत्तरी भारत की बात हुई थी। तो उत्तरी भारत में मधुमक्खी पालन में कांगड़ा जिला जो है वो सबसे पहले पायदान पर है, ये याद रखिएगा। और यहाँ से एक और इम्पोर्टेंट बात, पहली बार विदेशी मक्खी जिसका नाम था एपिस मेलिफेरा, इसका राष्ट्रीय स्तर पर सफल ट्रायल जो है वो 1962 में किया गया था नगरोटा अनुसंधान केंद्र में। तो ये छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं मधुमक्खियों के बारे में, ये आपको पता होने चाहिए क्योंकि इम्पोर्टेंट जानकारी ये मधुमक्खियों के बारे में है और काफ़ी उम्मीद रहती है कि इस तरह का क्वेश्चन जो है पब्लिक सर्विस कमीशन exam में पूछेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Antyodaya Anna Yojana was launched in which year? तो ये जो अंत्योदय अन्ना योजना है ये कब लॉन्च की गई थी, कौन से ईयर में लॉन्च की गई थी? तो ये जो अंत्योदय अन्ना योजना है ये लॉन्च की गई थी ऑप्शन बी 2000 में। दो वर्ष 2000 में इसको लॉन्च किया गया था। और देखो इस स्कीम को किसके द्वारा डेवलप किया गया था ये आपको पता होना चाहिए। तो इस स्कीम को जो डेवलप किया गया था वो शांता कुमार के द्वारा डेवलप किया गया था। शांता कुमार उस टाइम जो थे वो union food and civil supplies minister होते थे। तो इनके द्वारा जो था ये प्लान बनाया गया था, इसको डेवलप किया गया था और इसको लॉन्च किया गया था 25 दिसंबर 2000 में। पहली बार इसको इम्प्लीमेंट किया गया था राजस्थान में। ये भी आप याद रखिएगा कि कौन सी स्टेट में इसको पहली बार इम्प्लीमेंट किया गया था। इस स्कीम के तहत होता क्या है, इस स्कीम के तहत जो है 35 केजी राइस और व्हीट जो है वो दिए जाते हैं सब्सिडी के ऊपर। तीन तीन रुपये पर किलो की दर से राइस दिए जाते हैं और दो रुपये पर किलो की दर से व्हीट दिया जाता है।
तो ये आप याद रखिएगा अंत्योदय अन्ना योजना के बारे में। ये अंत्योदय अन्ना योजना के बारे में इम्पोर्टेंट जानकारी हो गई। आई होप कि आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगी अंत्योदय अन्ना योजना की ये जानकारी। नेक्स्ट क्वेश्चन, रघुनाथ जी के सम्मान में 1660 में दशहरे की परंपरा किसके द्वारा शुरू की गई थी? तो भगवान रघुनाथ जी के सम्मान में 1660 में दशहरे की जो परंपरा थी वो शुरू की गई थी राजा जगत सिंह के द्वारा। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। अब दशहरे का जो ये त्यौहार है ये थोड़ा सा इसके बारे में न्यूज़ में आया था, तो अब बात करेंगे कि ये जो दशहरा है इसके बारे में क्या क्या इंपॉर्टेंट जानकारी। पहले तो आप याद रखिए कि रघुनाथ जी के सम्मान में राजा जगत सिंह द्वारा 1660 में दशहरे की परंपरा जो थी वो शुरू की गई थी। इस मेले में या फिर इस त्यौहार में, इस पर्व में जो है वो काफ़ी देवी देवताएं जो है वो इकट्ठे होते हैं आकर। HIMACHAL PRADESH में जब कुल्लू मिल गया था तो उसके बाद सबसे पहली बार जो दशहरा मनाया गया वो मनाया गया था 1967 में। 1967 में पहली बार मनाया गया और 1973 में जो था वो रोमानिया के सांस्कृतिक दल ने जो है वो दशहरे में भाग लिया था। रोमानिया के इस दल के द्वारा जो था 1973 में भाग लिया गया और 1973 में ही दशहरा जो था वो अंतर्राष्ट्रीय लोक नृत्य समारोह के रूप में इसका आयोजन जो था वो प्रारंभ हो गया था। ये आप याद रखिएगा दशहरे के बारे में। ये तो आपको पता ही होगा जो दशहरा है वो कहाँ पर मनाया जाता है। तो दशहरा अंतर्राष्ट्रीय जो कुल्लू का दशहरा है वो ढालपुर मैदान में मनाया जाता है। ढालपुर मैदान कुल्लू में स्थित है। प्राचीन काल में जो है इस उत्सव को जो है वो राय री जाच, राय री जाच मतलब राजा का मेला, राय री जाच भी इसको कहा जाता था इस अंतर्राष्ट्रीय उत्सव को। ये कुछ फेयर फेस्टिवल हैं, इनको एक बार क्विकली रिवाइज कर लेते हैं। शिवरात्रि मेला फाल्गुन के महीने में लगता है, सैर मेला फर्स्ट ऑफ असौज को लगता है, मणिमहेश यात्रा श्री कृष्ण जन्माष्टमी को शुरू होती है और मणिमहेश यात्रा राधाष्टमी को समाप्त हो जाती है। फुलैच फेस्टिवल भादों और असौज के महीने में लगता है। लदराचा मेला किब्बर में लगता है जुलाई के महीने में और अगस्त के महीने में। चैरवाल फेस्टिवल भादों के महीने में लगता है। छतरारी यात्रा अक्टूबर के महीने में लगती है। मिंजर मेला second Sunday of Sawan month को लगता है और third Sunday of Sawan month को समाप्त हो जाता है। सूही मेला फिफ्टीन ऑफ चैत को लगता है, फर्स्ट ऑफ बैसाख को ये समाप्त हो जाता है। रेणुका जी फेयर जो है वो डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में लगता है दिवाली के दस दिन बाद। रेणुका जी फेयर को जो है वो 2011 में इंटरनेशनल मेला घोषित किया गया था। बरलाज फेस्टिवल सोलन बिलासपुर में लगता है दिवाली के दो दिन बाद। पत्थर का खेल जो है वो हलोग धामी में लगता है दिवाली के दो दिन बाद कार्तिक महीने में। बिशु बिशोवा बैशाखी फेस्टिवल ज्येष्ठ के महीने में सेलिब्रेट किए जाते हैं। नावली फेयर जो है वो मंडी में लगता है। काहिका मेला कुल्लू में लगता है। शोभी यात्रा जो है श्री नैना देवी से संबंध रखती है। घंटाल फेस्टिवल लाहौल में लाहौल में लगता है जून के महीने में। थॉन थॉन फेस्टिवल जो है वो लाहौल में लगता है अप्रैल के महीने में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फेयर और फेस्टिवल हैं, इनकी जानकारी आपको होनी चाहिए। काफ़ी टाइम से हम इनको रिवाइज़ कर रहे हैं।
अब यहाँ से आप लोगों के लिए जो आज का क्वेश्चन है वो है डॉक्टर वाई एस परमार को किस वर्ष जज जज के पद से निष्कासित कर दिया गया था? आपको इस चार ऑप्शन दी गई हैं, अपना आंसर कमेंट करके ज़रूर बताएं। So that's all for today, thank you for watching the video.